सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मित्र, आप देख रहे हो AK MASTER POINT। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट। तो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आपके पास iPhone है तो iPhone में आप अपनी incoming call kaise band kar सकते हैं, incoming call iPhone में kaise band kar सकते हैं। बहुत आसान तरीका। सिर्फ iPhone में incoming call band नहीं कर सकते, जबकि सामने वाला आपको पास जब भी कॉल करेगा तो उसको ये बताएगा कि आपका मोबाइल स्विच ऑफ है, चाहे आप उस सिम से नेट चला रहे हो या फिर किसी कॉल पर बिजी हो, पर सामने वाले को ये बताएगा कि आपका मोबाइल स्विच ऑफ है, या फिर ये भी बता सकता है कि इनकमिंग नहीं अवेलेबल है, या फिर ये बता सकता है कि अभी not reachable. ठीक है, तो कुछ भी बता देगा, जो आप चाहोगे वो ही बता देगा, या फिर ये तक बता सकता है कि please check the dial number. ठीक है, तो ये कैसे करना है आपको, सिंपली यहाँ पर आपकी iPhone की जो भी सेटिंग्स है उसको ओपन करना है। सेटिंग्स ओपन करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करके जाना है, नीचे स्क्रॉल करके जाना है, नीचे स्क्रॉल करके जाओगे तो यहाँ पर आपको एक फ़ोन की सेटिंग्स मिल जाती है। सिंपली फ़ोन वाले सेटिंग पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपके नंबर वगैरह देखना आएंगे एंड यहाँ पर आपके सामने कुछ तरीके के ऑप्शन आते हैं काफ़ी सारे। तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पर bye bye calling and respond text, call forwarding, call waiting, show my caller ID. तो कॉल फॉरवर्डिंग पर क्लिक करना है, ये जो ऑप्शन आता है इसको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद आपको फॉरवर्ड टू करना है। तो यहाँ पर आपको जो मैं बोल रहा हूँ ये नंबर डाल देना है जीरो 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 जीरो। ठीक है, आपको बैक करना है जीरो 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 करके आप यहाँ पर ऑन करके जीरो जीरो या नंबर डालकर इसको सेव कर देना है। जैसे ही आप सेव कर दोगे तो जो आपकी कॉल फॉरवर्डिंग वो जीरो जीरो पर होने लगेगी। तो भाई आप भी जानते हो कि कॉल फॉरवर्ड जीरो जीरो पर तो हो नहीं सकती है, आप खुद भी डायल करके देखोगे तब भी जीरो जीरो पर कॉल नहीं लगेगा। तो वो यही बताएगा please check the dial number. Okay, तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए।